नमस्कार साथियों, UpscMaster में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, लोदी वंश के संस्थापक बहलोल लोदी की चौदह सौ नवासी ईस्वी में मृत्यु हो गई थी। इसने अनेक महत्वपूर्ण कार्य किए थे, जिनमें से एक बहलोली सिक्के का प्रचलन था। इसके द्वारा चला गया यह सिक्का अकबर के शासनकाल तक चलता रहा था और लोदी वंश में तो विनिमय का प्रमुख आधार था। बहलोल लोदी की मृत्यु के पश्चात इसका छोटा पुत्र सिकंदर लोदी सल्तनत का सुल्तान बना, जिसने चौदह सौ नवासी ईस्वी से पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी तक सल्तनत की बागडोर को संभाला। इसके बचपन का नाम निजाम खां था और यह हिंदू माता से उत्पन्न था। इसकी माता का नाम सिटी मघुला था। इतिहास में जिन भी सुल्तानों की माता हिंदू रही है और पिता रहे हैं मुस्लिम, तो उनके सामने एक समस्या अपने आप को कट्टर मुस्लिम के रूप में सिद्ध करने की भी रही है। आप फिरोज शाह तुगलक को देख लीजिए, उसकी माता भी हिंदू थी। आप सिकंदर लोदी को देख लीजिए, इसकी माता भी हिंदू थी। और आगे आप देखेंगे औरंगजेब, उसकी माता भी हिंदू थी। इनके साथ ये दिक्कत रहती थी कि इनको मुस्लिम जनमत के सामने यह सिद्ध करने की होड़ लगी रहती थी कि वो भी एक सच्चे इस्लामिक है। और यही वजह है कि जो भी इस प्रकार के सुल्तान आए या शासक आए या बादशाह आए, उन्होंने कट्टर धार्मिक नीति का अनुसरण किया और धर्मांध सुल्तानों की शासकों की भांति व्यवहार किया। इसका उदाहरण हमें यहाँ भी देखने को मिलता है। सिकंदर लोदी ने धर्मांध सुल्तानों की भांति व्यवहार किया और जो तुलनीय है फिरोज शाह तुगलक के और औरंगजेब के। जब बहलोल लोदी की मृत्यु हुई थी तो उसका बड़ा बेटा बरबक शाह जौनपुर का राज्यपाल था, तो यह भी सुल्तान बनना चाहता था, पर सिकंदर लोदी भी सुल्तान बनना चाहता था। दोनों में उत्तराधिकार का संघर्ष हुआ और इस संघर्ष में सिकंदर लोदी की विजय हुई और यही वास्तव में सल्तनत का सुल्तान बना। इस लेक्चर में हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे सिकंदर लोदी की धार्मिक नीति क्या थी, फिर हम जानेंगे इसके प्रमुख कार्य क्या थे, जिनमें हम चर्चा करेंगे इसके आर्थिक सुधारों पर, इसके सैन्य सुधारों पर, न्यायिक सुधारों पर और इसने जो निर्माण कार्य कराए उन पर, और इसके साहित्य के संरक्षण के लिए इसने क्या क्या काम किया उन सभी पर। धार्मिक नीति पर यदि गौर से दृष्टिपात किया जाए तो इसने शरीयत को शासन व्यवस्था का आधार बनाया था। इसका यह विश्वास था कि उसे दारुल हर्ब को दारुल इस्लाम में तब्दील करना है। दारुल हर्ब से तात्पर्य है काफिरों का देश, जबकि दारुल इस्लाम से तात्पर्य है इस्लामिक अनुयायियों का देश। अर्थात सिकंदर लोदी ने यह घोषणा की कि वह काफिरों के देश को, अर्थात ऐसे देश को जिसके अधिकांश लोग इस्लाम धर्म में विश्वास नहीं रखते हैं, उसको इस्लाम के अनुयायियों को मानने वाला देश बनाना है। इसने हिंदुओं के यमुना नदी में स्नान करने पर प्रतिबंध लगा दिया था। इसने अनेक मंदिरों को तोड़वाया, मूर्ति विसर्जन पर रोक लगवा दी थी और शिया मुस्लिमों में जो मुहर्रम त्यौहार मनाया जाता है उस मुहर्रम पर भी इसने प्रतिबंध लगा दिया था। इसके अलावा महिलाओं के पीरों मज़ारों पर जाने पर भी इसने प्रतिबंध लगा दिया था। यह सल्तनत का एकमात्र ऐसा सुल्तान था जिसने खुम्स का कोई भाग सैनिकों से नहीं लिया था। खुम्स से तात्पर्य है कि जब सैनिक युद्ध लड़ने के लिए जाया करते थे तो उन्हें जो लूट का माल प्राप्त होता था तो उसका जो है सुल्तान हिस्सा लिया करते थे। कई सुल्तान तो चार बटा पाँच भाग शरीयत के हिसाब से उसे जो है सैनिकों में बांटते थे और एक बटा पाँच भाग राजकोष में जमा करते थे, जैसे फिरोज शाह तुगलक हैं। जबकि कुछ बलबन अलाउद्दीन खिलजी जैसे सुल्तान रहे जिन्होंने इसका अपोजिट किया, उन्होंने एक बटा पाँच भाग तो सैनिकों में वितरित किया, जबकि चार बटा पाँच भाग सल्तनत के राजकोष में जमा किया ताकि सल्तनत के आर्थिक आधार को मजबूत किया जा सके। सिकंदर लोदी ने बिल्कुल व्यवस्था को उलट दिया और खुम्स का कोई भाग नहीं वसूला। यह गरीब मुसलमानों का इतना हिमायती था कि उनके लिए मुफ्त भोजन की व्यवस्था इनके द्वारा की गई थी। इसने मुसलमानों के ताजिया निकालने पर भी प्रतिबंध लगा दिया था। यदि इसके न्यायिक सुधारों को देखा जाए तो इसने निष्पक्ष जांच के लिए मियाँ भुआ को नियुक्त किया था। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट, यहाँ अफगानों का एक अलग राजत्व है जहां वह अमीरों के लगभग समकक्ष है। तो ऐसा तो नहीं है कि सिकंदर लोदी ने इस अफगान राजत्व का अस्वीकार किया, पर हाँ, इसने अफगान सरदारों को दबाने की कोशिश की और उन्हें यह समझाने का कुछ हद तक प्रयास किया कि सुल्तान उनसे ज़्यादा श्रेष्ठ है। इसके लिए इसने किया कि सरदारों को अपने सामने खड़ा और ताकि उनके ऊपर अपनी महत्ता को प्रदर्शित किया जा सके, उनको डायरेक्ट इनडायरेक्ट ये बताया जा सके कि मैं सुल्तान हूँ और सुल्तान के अलग विशेषाधिकार हैं। यदि इसके आर्थिक सुधारों को देखा जाए तो हम देखते हैं कि इसने कृषि उत्पादन को प्रोत्साहित करने के लिए प्रयास किए। इसने अनाज से चुंगी को हटाया। चुंगी का मतलब होता है कि जो आंतरिक व्यापार है तो आंतरिक व्यापार से जो टैक्स था उस टैक्स को इसने ख़त्म कर दिया। इसके अलावा व्यापारियों को संरक्षण प्रदान किया। वो कैसे कि आंतरिक व्यापारियों को कई बार लुटेरे लूट लिया करते थे, तो इसने कठोर कानून व्यवस्था लागू की ताकि व्यापारियों को लूटा ना जा सके, जिससे व्यापारी अपने आप को सुरक्षित समझे और सल्तनत चहुमुखी विकास करे। इसके अलावा इसने भूमि में जो गड़ा हुआ खजाना किसी को मिल जाता था उस पर भी अपना अधिकार नहीं जताया, अर्थात उसका कोई भी हिस्सा सल्तनत के राजकोष में जमा नहीं कराना होता था। इसने भू राजस्व जो वसूला वो भूमि की पैमाइश के आधार पर वसूला और इसने भूमि पैमाइश के लिए अपना एक अलग पैमाना बनाया जिसे गजे सिकंदरी नाम दिया गया, जो तीस इंच का होता था। ये गजे सिकंदरी आगे अकबर के काल तक चलता रहा।
सैन्य सुधारों में भी अगर हम इसके देखें तो लोदी वंश का यह सबसे शक्तिशाली शासक था। इसके पास सबसे अच्छी सेना थी, जिसका कारण था कि इसकी सेना में जनजातीय मुसलमानों की संख्या बहुत ज़्यादा थी। इसी सैन्य व्यवस्था को मजबूत करने के उद्देश्य से इसने गुप्तचर व्यवस्था को काफ़ी मजबूत कर दिया था। इसके विषय में ऐसा कहा जाता है कि इसे भूतों प्रेतों से भी सूचनाएं मिला करती थी। निर्माण कार्य में इसका जो सबसे उल्लेखनीय कार्य है वो है आगरा नगर की स्थापना, जो इसने की थी 1504 ईस्वी में, और 1506 ईस्वी में इसने दिल्ली सल्तनत की राजधानी दिल्ली से आगरा स्थानांतरित कर दी थी, जो आगे मुगलों के समय तक चलती रहेगी। यह साहित्य का संरक्षक भी था और स्वयं फारसी का ज्ञाता था। गुलरुखी नाम से यह कविताएं लिखा करता था। एग्जाम में कई बार पूछा गया है। इसी के आदेश पर आयुर्वेद के संस्कृत ग्रंथ का फारसी में अनुवाद कराया गया था और उसे नाम दिया गया था फरअंग ए सिकंदरी। इसी के खाल में एक संगीत पर ग्रंथ लिखा गया था जिसे लज्जत ए सिकंदरी के नाम से जाना जाता है। कबीर वो इन्हीं के समकालीन थे। आप देखिए इसके शासनकाल में दिल्ली सल्तनत यहाँ तक सिमटी हुई थी और समकालीन दो अन्य महत्वपूर्ण राज्य थे, मेवाड़ जिसका नेतृत्व कर रहे थे राणा सांगा और गुजरात जिसका नेतृत्व कर रहे थे महमूद बेगड़ा। सिकंदर लोदी से पूर्व देखा जाए तो इनकी स्थिति तो बहुत मजबूत थी, पर सिकंदर लोदी ने दिल्ली सल्तनत को मजबूती के मामले में मेवाड़ के और गुजरात के समकक्ष लाकर खड़ा कर दिया था। अर्थात हम कह सकते हैं कि जो डगमगाती स्थिति दिल्ली सल्तनत की बनी हुई थी उस स्थिति को बहुत हद तक सिकंदर लोदी ने कंट्रोल कर दिया था। 1517 ईस्वी में वह सिकंदर लोदी की मृत्यु हो गई थी। सिकंदर लोदी के पश्चात इसका उत्तराधिकारी इब्राहिम लोदी होगा, जिसकी चर्चा हम इससे अगले लेक्चर में करेंगे। उससे पूर्व आप एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा सुल्तान गुलरुखी के नाम से कविताएं लिखा करता था? Option A Firoz Shah Tughlaq, option B Bahlol Lodi, C Sikandar Lodi या फिर D Ibrahim Lodi. Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।